bihar में महागठबंधन की नई कैबिनेट विस्तार के बाद से लगातार कानून मंत्री बात कर रहे हैं। Kartikay Singh को लेकर हलचल तेज है, उन पर कई आपराधिक मामलों की जो चर्चा है इस समय हो रही है। और इस बीच राजद सुप्रीमो दिल्ली से रवाना होते उन्होंने कह दिया कि ऐसा कोई बात नहीं है। बता दें आपको, जिस तरीके से bihar में सियासत गरमाई हुई है और तमाम बीजेपी के नेताओं के द्वारा अब ये आरोप लगाया जा रहा है जिनके ऊपर आपराधिक मामले दर्ज हैं, वैसे लोगों को राजद ने कानून मंत्री बना दिया है। साथ ही साथ बीजेपी के कद्दावर नेता राज्यसभा सांसद सुशील कुमार मोदी ने ट्विटर के माध्यम से ये कहा है कि कानून मंत्री जो बने हैं Kartikay Singh, उन पर आपराधिक मामले हैं और जिस वक्त उन्हें कोर्ट में जाना था उस वक्त वो कानून मंत्री के तौर पर शपथ ले रहे थे, तो कहीं ना कहीं ऐसे मंत्रियों की बर्खास्तगी होनी चाहिए। आपको बता दें, तमाम बीजेपी के नेता इस समय राजद को घेरने में लगे हैं, महागठबंधन को घेरने में लगे हुए हैं। और आज जब राजद सुप्रीमो दिल्ली से पटना के लिए रवाना हो रहे थे उस वक्त उनसे मीडिया कर्मियों ने पूछा कि आपके कानून मंत्री पर आपराधिक मामले हैं, तो उन्होंने कहा कि ऐसा कोई बात नहीं है और इस तरह के कोई बात यदि किसी के द्वारा कहा जा रहा है कहा जाता है तो वो कहीं ना कहीं सरासर झूठ है। साथ ही साथ 2024 को लेकर भी लालू प्रसाद यादव ने साफ संकेत दे दिया है कि महागठबंधन अब एकजुट है और बड़ी तैयारी में 2024 का चुनाव भी साथ लड़ने जा रहे हैं। आपको बता दें, आज राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव देर शाम करीब 6 बजे पटना पहुंचेंगे और राबड़ी देवी के आवास पर तमाम राजद के मंत्रियों से मुलाकात करेंगे। साथ ही साथ नीतीश कुमार की नई कैबिनेट में जिन लोगों को जगह दी गई है उनके उनसे बातचीत करने के बाद नई रणनीति को लेकर भी चर्चा करेंगे और तेजस्वी यादव से खास चर्चा होने वाली है। 20 लाख रोजगार को लेकर जिस तरीके से अब बात आई है, तो ऐसे में किस तरीके से bihar में रोजगार लगे और तेजस्वी यादव लगातार जिनकी चर्चा करते रहे हैं, उन्होंने कहा है कि हमारी पहली प्राथमिकता है bihar के युवाओं को रोजगार देना और स्वास्थ्य सुविधाओं में सुधार करना, तो कहीं ना कहीं स्वास्थ्य विभाग भी उनके पास है। तमाम चीजों को लेकर लालू प्रसाद यादव आज राबड़ी आवास में बैठक करेंगे और बैठक के बाद तमाम जो रणनीतियां हैं वो बनती नजर आएगी। लेकिन उससे पहले लालू प्रसाद यादव ने बीजेपी के तमाम नेताओं को झूठा बताया है और जिस तरीके से कानून मंत्री Kartikay Singh पर आरोप लगे हैं, आपराधिक मामले की बात सामने आ रही है, अरेस्ट वारंट जो है वो जारी हुआ है और इस तरह की चीजों पर लालू प्रसाद यादव ने साफ शब्दों में कह दिया है कि ऐसी कोई बात नहीं है और जो इस तरह की बात करते हैं वो कहीं ना कहीं गलत है और ये सभी लोग झूठ बोल रहे हैं क्योंकि वो विपक्ष में हैं और विपक्ष में रहने के बाद इस तरह के बयान जो हैं देते रहते हैं। उन्होंने सुशील कुमार मोदी को भी झूठा करार दिया है और बीजेपी नेताओं को उन्होंने करारा जवाब देते कहा है कि ये लोग झूठ बोलने का काम करते हैं। बहरहाल देखना होगा लालू प्रसाद यादव जब पटना पहुंचते हैं, मीडिया से रूबरू होते हैं, नई सरकार को लेकर क्या कुछ कहेंगे, हमारी नजर रहेगी। आप बने रहे NBC24 के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।